दोस्तों मैं अमर्शीद ब्राडवे इमिकेशन सर्वसी से ब्राडवे की तरफ से हमने स्टार्ट किया A2E Academy जो आपको आइल्स कोचिंग देगी घर बैठे तो आपको कहीं ट्रेवल करने की जरूरत नहीं है टीचर 1-2-1 आपके साथ लाइब बैठेंगे आपके कोशन, डाउट्स, कन्फूजन और प्लस दे ट्रेनिंग वो आपको घर पे प्रोवाइड की जाएगी इमिडेटली इर्जिस्टर्ड करें दियेगे नंबर पे 9216-780-780 सच्छिकाल दोस्तों मैं रियाता दसाडे यूट्यूब चैनल ते बौट-बौट स्वागत कर दिया है ते आज जसी लाइके आए हाँ कुछ अनिमल इदियम्स जो कि तुसी अपनी दे लाइफ ची यूज कर सकते हो ते एदिनाल तुसी अपनी स्पीकिंग आपनी स्पीकि की बना सक्देयां I had a huge crush on that actor but obviously it was just puppy love. Second, mad as a hornet एदा मतलब हुंदा है बहुत गुसा आना sentence या पकी यूज कर सक्देया I was mad as a hornet when my neighbor broke my precious waas. Third, to get your ducks in a row. एदा मतलब हुंदा है सब कुछ अच्छी तरह organize कार लेना. You had better get your ducks in a row otherwise you will be in big trouble at work. Next, wolf in sheep's clothing. एदा मतलब हुंदा है एक एहुज या इंसान जो कि अंदरो बहुत चालाग हुंदा है but उपरो उपरो सनु चंगा लगदा है. एदा संटेंसा से यूज कर सक्देया I can never trust him because he is wolf in sheep's clothing. Next, keep an eagle eye. बहुत केरफुली और क्लोज ली अब्सर्व करता. संटेंसा से यूज कर सक्देया I can never copy in exam because our teacher keeps an eagle eye on us. इस वीडियो नो लाइक करो, साड़ी चैनल नो सब्सक्राइब करो ते दिते गए help line number ते call करो. तान बात. दोस्तों मैं अमर्शीद Broadway Immigration Services है. Broadway की तरफ से हमने स्टार्ट किया A2E Academy जो आपको IELTS coaching देगी घर बैठे. आपको कहीं ट्रेवल करने की ज़रूरत नहीं है. टीचर 1-2-1 आपके साथ live बैठेंगे. आपके questions, doubts, confusion और plus the training वो आपको घर पे provide की जाएगी. Immediately register करें. दियेगे number पे 9216-780-780. Thank you.